नमस्कार, हमारे आज के टॉपिक को हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में सीखेंगे क्योंकि टॉपिक सेम है, फॉर्मेट भी सेम है और स्टेप्स भी सेम है, सिर्फ लैंग्वेज यानी भाषा चेंज हो जाएगी। तो हमारा आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक है diarywriting. English में बोला जाता है diarywriting और हिंदी में बोला जाता है Diary lekhan। ठीक है, पेपर में पाँच नंबर का आता है। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि एक ही वीडियो में आपको इंग्लिश में diarywriting और हिंदी में Diary lekhan आ जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टेप बाय स्टेप हम diarywriting के format को सीखते हैं। तो बच्चों, यह है diarywriting का format. सबसे पहले आप सेंटर में लिखेंगे Diary lekhan, अगर आपका हिंदी में यह टॉपिक आता है तो बीच में Diary lekhan लिखेंगे। इसको आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते, बिल्कुल ऑप्शनल है। यानी इसके नीचे आप एक लाइन खींच सकते हैं या नहीं भी खींच सकते। ठीक है, और अगर इंग्लिश में आए तो आप बीच में लिख देंगे diarywriting। ठीक है, अब आपको पूरे format में बस यही ध्यान रखना है कि diarywriting आपका बीच में आएगा। इसके बाद पूरा हमारा diarywriting का जो कंटेंट है वह लेफ्ट हैंड साइड यानी बाएँ हाथ से स्टार्ट होगा। ठीक है, अब आपने बीच में लिख दिया Diary lekhan। इसके बाद आप एक लाइन छोड़ेंगे और डेट लिखेंगे, जिस डेट में आप डायरी लिख रहे हैं। हिंदी का पेपर है तो आप हिंदी में डेट लिखेंगे, इंग्लिश का पेपर है तो आप इंग्लिश में डेट लिखेंगे। कभी-कभी बच्चों प्रश्न में यानी क्वेश्चन में डेट दी गई होती है तो आप वही डेट लिखेंगे, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। अगर आपने क्वेश्चन वाली डेट नहीं लिखी तो आपके मार्क्स थोड़े से कट जाएँगे। अगर प्रश्न में कोई डेट नहीं दी तो आप यहाँ पर कोई भी डेट दे सकते हैं। ठीक है, डेट लिखने के बाद अगली लाइन में आप दिन यानी डे लिखेंगे। हिंदी का पेपर है तो आप हिंदी में दिन लिखेंगे और इंग्लिश का पेपर है तो आप इंग्लिश में लिखेंगे। जैसे आप सोमवार लिखना चाहते हैं तो हिंदी में आप इधर लिख देंगे सोमवार, और अगर इंग्लिश का पेपर है तो आप इधर लिख देंगे मंडे। ठीक है, अब आपने डेट भी लिख दी और डे भी लिख दिया। इसके बाद अगली लाइन में आप टाइम लिखेंगे, समय लिखेंगे। अब मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप शाम का समय लिखिए, क्योंकि डायरी में हम अपने ज़्यादातर पूरे दिन का एक्सपीरियंस लिखते हैं, यानी पूरे दिन का अनुभव लिखते हैं, और डायरी ज़्यादातर लोग शाम को लिखते हैं, इसलिए आप यहाँ पर शाम का समय मेंशन कीजिए। आप लिख सकते हैं आठ बजे, नौ बजे, दस बजे। मेरे अकॉर्डिंग आपको समय इवनिंग का लिखना चाहिए। ठीक है, इंग्लिश का पेपर दे रहे हैं तो आप लिख सकते हैं eight P M, nine P M, ten P M.
समझ में आ गया? अब इसके बाद आप एक लाइन छोड़ेंगे और अभिवादन करेंगे, यानी ग्रीट करेंगे। हिंदी में आप लिख सकते हैं प्रिय डायरी और इंग्लिश में आप लिख सकते हैं डियर डायरी। ठीक है? इसके बाद आप अपना प्रश्न देखेंगे और अपनी डायरी लिखना स्टार्ट करेंगे। अब कभी-कभी प्रश्न में दिया गया होता है कि आप पिछले हफ्ते गोवा गए थे, फॉर एग्जाम्पल, तो आप अपनी डायरी में उसका अनुभव लिखिए। तो आप डायरी में यही लिखेंगे कि प्रिय डायरी, अपना कंटेंट लिखेंगे और उसमें यही डालेंगे कि मैं पिछले हफ्ते गोवा गई थी और मैं आज तुम्हें अपना वहाँ का अनुभव बताना चाहती हूँ। ठीक है, अगर वहाँ पर कोई टाइम नहीं दिया, सिर्फ यह लिखा है कि आप गोवा गए थे और अपना एक्सपीरियंस बताइए, तो आप इसमें कुछ भी लिख सकते हैं कि मैं दो दिन पहले गोवा गई थी या मैं पिछले महीने गोवा गई थी या पिछले हफ्ते गोवा गई थी। ठीक है, अपनी भाषा को यानी अपनी लैंग्वेज को इजी, सरल रखिएगा, छोटे-छोटे सेंटेंस डालिएगा, बहुत बड़े-बड़े सेंटेंसेस डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अट्रैक्टिव, आकर्षक भाषा लिखिएगा। अपने विराम चिन्हों का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, कहाँ पर कॉमा आना है, कहाँ पर फुल स्टॉप आना है, कहाँ पर आपका कोलन आना है, हिंदी में विराम चिन्ह, प्रश्न सूचक चिन्ह, यह सब कहाँ पर आने हैं, अपनी ग्रामर का ध्यान देते हुए अपनी diary entry कीजिएगा। ठीक है, पेपर में अगर वर्ड लिमिट दी गई हो, फॉर एग्जाम्पल पेपर में लिखा हो कि 200 से 250 शब्दों में अपनी diary entry कीजिए, 200 से 250 वर्ड्स में अपनी diary entry कीजिए, तो आपको उतनी ही लिमिट में अपनी diary entry करनी है। पाँच दस वर्ड्स ऊपर नीचे हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबी या बहुत ज़्यादा छोटी अपनी diary entry वर्ड लिमिट से मत कीजिएगा। ठीक है, अब आपने अपनी diary entry कर ली, उसके बाद आप एक लाइन छोड़ेंगे और नाम लिखेंगे। अब दोबारा क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन में कभी-कभी नाम दिया गया होता है, जैसे वहां पे दिया गया हो आपका नाम विवेक है या आपका नाम चांदनी है, तो आपको वही नाम लिखना है। अगर आपने प्रश्न में दिए गए नाम को नहीं लिखा तो आपके फिर से थोड़े से नंबर कट जाएंगे। इसलिए प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा और उसके बाद अपनी diary entry कीजिएगा। ठीक है, प्रश्न में नाम दिया गया हो तो वही नाम दीजिएगा, अगर नाम नहीं दिया गया तो आप इधर लिख सकते हैं क ख ग, या इंग्लिश में अगर है तो आप लिख सकते हैं ए बी सी या एक्स वाई जी ठीक है? अब कुछ स्कूल्स में नाम के साथ बोला जाता है कि आप अपने सिग्नेचर भी कीजिए, यानी साइन कीजिए। तो अगर आपकी टीचर ने साइन करने के लिए बोला है तो साइन कीजिए, नहीं तो मत कीजिए, ऑप्शनल होता है साइन करना। अगर आप कर देंगे तो भी गलत नहीं होगा, ठीक है? तो बस यह आपका Diary lekhan हो गया। ध्यान से कीजिएगा, फॉर्मेट को एक बार अच्छे से देख लीजिए, इसके बाद आराम से आप Diary lekhan कर सकते हैं। Best wishes for your exams.